नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप अच्छे होंगे, आपकी तैयारी चल रही हो। दोस्तों आज 23 मार्च है, 23 मार्च 2022 है और 23 मार्च जो है आप लोग, आप में से जो तैयारी कर रहे हैं उनको मल, उनको मालूम होगा 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है। और शहीद दिवस क्यों मनाया जाता है यह हम आपके सामने आपको बताएंगे। जैसा कि ऊपर देखिए दोस्तों, 23 मार्च को ही शहीद दिव-, शहीद दिवस क्यों मनाया जाता है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि 30 जनवरी को भी दोस्तों एक शहीद दिवस होता है, जो कि वो जो 30 जनवरी को जो होता है वो Mahatma Gandhi की याद में मनाया जाता है। और ये जो है, ये जो 23 मार्च है, आज है जो शहीद दिवस के रूप में, इसको पढ़िएगा आप भी। और 23 मार्च को भारत के तीन असाधारण युद्ध सेनानियों के बलिदान को याद करने के लिए शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। और तीन लोगों को, तीन जो हमारे महान जो राष्ट्रभक्त थे जिन्होंने अंग्रेज़ों के सामने नहीं झुका, और उनमें थे Bhagat Singh, शिवगुरु राज, शिवराम राजगुरु और सुखदेव थापर। इन तीनों को फांसी पर लटका दिया गया था अंग्रेज़ों के द्वारा। तो इसलिए इसके चलते ही 23 मार्च को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है। आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। और आज का दिन उनकी, उनकी मतलब निस्वार्थ सेवा के लिए समर्पित है, ताकि उन्हीं के बदौलत आज हमारा देश भारत आज़ाद है। और आप उनके बारे में पढ़ सकते हैं। Bhagat Singh का जन्म कहाँ हुआ था? तो 28 सितंबर उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सात को पंजाब के लायलपुर में हुआ था। Bhagat Singh ने अपने साथियों राजगुरु, सुखदेव, आज़ाद और गोपाल के साथ मिलकर लाला लाजपत राय की हत्या के लिए लड़ाई लड़ी थी। Bhagat Singh अपने साहसी कारनामों के कारण आज युवाओं की प्रेरणा बन गए हैं। उन्होंने 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को अपने साथियों के साथ इंकलाब जिंदाबाद के नारे को पढ़कर केंद्रीय विधानसभा पर बम फेंका और इसके लिए, इसके लिए उनके खिलाफ हत्या का मुकदमा चलाया गया और 23 मार्च 1931 को लाहौर जेल में उन्हें फांसी दी गई। उनके शरीर का अंतिम संस्कार सतलज नदी के तट पर किया गया। जब अब एक दिन हुसैनीवाला या भारत पाक, भारत पाक सीमा में राष्ट्रीय शहीद स्मारक में एक बड़ी शहीदी मेला या शहादत मेला आयोजित किया जाता है। पूरे देश में देखिए शहीद दिवस कैसे मनाया जाता है। तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और रक्षा मंत्री 30 जनवरी को Mahatma Gandhi की समाधि रा-, राजघाट बापू की प्रतिमा पर फूलों की माला लगाकर सम्मान पाने के लिए एकत्रित होते हैं और शहीद के सम्मान में सशस्त्र बल के जवानों और अंतर सेवा टुकड़ियों द्वारा सम्मानजनक सलामी भी दी जाती है। देश भर में राष्ट्रपिता बापू और अन्य शहीदों की याद में 2 मिनट का मौन रखा गया। कई भजन, धार्मिक प्रार्थनाएं भी ग-, गाई जाती है। कई स्कूलों में इस दिन का कार्यक्रम होता है जिनमें छात्र देशभक्ति के गीत और नाटक प्रदर्शित करते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, 23 दिसंबर एक तो Mahatma Gandhi का भी, Mahatma Gandhi के चलते याद किया जाता है 30 जनवरी को, और दूसरा जो है 23 मार्च ये शहीद दिवस है। इनमें भारत के तीन महान स्व-, स्वतंत्रता सेनानी को बलिदान अपने फ-, ब-, बलिदान दिए थे फांसी के चलते। उनको अंग्रेज ने उनको फांसी पर लटका दिया था और इसके चलते, अ, उनको सम्मान देने के लिए तीस, ए, सॉरी, 23 जनवरी को शहीद दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। दोस्तों जानकारी कैसा लगा आप हमें बताइएगा कमेंट में, और इसी तरीके की जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, ताकि इसी तरीके का इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लेकर के हम आते रहें और आपको फ्रूटफुल न्यूज देने का प्रयास हम करते रहें। चलिए फिर दोस्तों, फिर से हम नेक्स्ट, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। तब तक अपना तैयारी को धार देते रहिए, तैयारी करते रहिए। समय बहुत कम बचा है BPSC का एग्जाम का और भी स्टेट पीसीएस का एग्जाम का, तैयारी में लगे रहिए। फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।